<laughs>
कभी अगर हमारी वाइफ के साथ झगड़ा हुआ और मैडम ने कभी बंदूक उठाई तो निशाना तो मुझ पे लगेगा, पर मरेगा हमारा कोई पड़ोसी।
अरे आप दस रुपए कम करो, मैं आपके घर आके बर्तन मांज के चली जाऊंगी। बोला ना भागो यहाँ से।
देखा दोस्तों, हम लड़कों की जिंदगी ऐसी ही होती है, पूरी जिंदगी दूसरों की खुशी और दूसरों को मनाने में ही खत्म हो जाती है। दोस्तों आज हम बहुत एक्साइटेड है क्योंकि लगभग दो साल बाद हमें किसी मेले में आने का मौका मिला।
गाइस पूरा वीडियो एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, बहुत मजा आने वाला है।
दोस्तों आप बिलीव नहीं करोगे, सुई से लेके प्लेन तक हर एक स्टॉल यहाँ लगा हुआ था। इवन पुलिस वालों ने भी अपना एक स्टॉल लगा के रखा था।
ये आपको चाहिए क्या बोलो, मैं पैसा भरने वाली हूँ।
हाँ ठीक है बेटा ले ले।
पापा देखो कितना अच्छा जच रहा है आप पे, चलेगा ना?
हाँ अरे मस्त लग रहा है, फ्री में मिलेगा तो अपन कुछ भी पहन लेगा।
<laughs> क्या भैया एक भी ढंग का सामान नहीं है खरीदने के लिए, कुछ लाओ यार मेरे लिए।
सॉरी दीदी, आपके लायक कुछ नहीं है।
अच्छा वो दे दो, चमक रहा है जो।
अरे दीदी वो बल्ब है, नहीं दे सकते, अंधेरा हो जाएगा।
क्या भैया इतना महंगा बोल रहे हो, थोड़ा तो कम करो। अरे आप दस रुपए कम करो, मैं आपके घर आके बर्तन मांज के चली जाऊंगी।
मैडम आप दस रुपये ज्यादा दे दो, मैं आपके पूरे खानदान का बर्तन मांज के चले जाऊंगा।
अचानक मेरी बहन का मूड खराब हो गया और रीजन था ये, नो बार्गेनिंग फिक्स्ड रेट। जहां पे भी बार्गेन करने का चांस नहीं मिलता वहां पे हमारी बहन का दिल टूट जाता है।
कैसे कंजूस लोग हैं यार, फिक्स्ड प्राइस लिख देते हैं।
दोस्तों आज हमारी बहन ने ये प्रूव कर दिया कि वो सही में एक पुलिस वाले की बेटी है। सारे के सारे गोलियां उसके टारगेट पे लगी। और दूसरी तरफ हमारी बीवी, जिनके गन पकड़ने के स्टाइल से ही आपको अंदाजा लग गया होगा कि वो कितनी शातिर शिकारी है। इत्तेफाक से उनकी एक भी गोली निशाने पे नहीं लगी। अरे देख के मैडम उस बेचारे का टकला फूट जाएगा। अरे मैडम हमको नहीं, उन बैलून्स को फोड़ना है।
ओ सॉरी सॉरी, बोलना था ना।
कसम से दोस्तों, फ्यूचर में कभी अगर हमारी वाइफ के साथ झगड़ा हुआ और मैडम ने कभी बंदूक उठाई तो निशाना तो मुझ पे लगेगा, पर मरेगा हमारा कोई पड़ोसी।
अरे मैं जानबूझ के बैलून्स नहीं फोड़ी, कितना वेस्ट होता है बैलून, कुछ आइडिया है तुम्हें?
दोस्तों इस बीच हमें पता चला हमारे पापा तो कहीं नजर ही नहीं आ रहे।
भाई पापा खो गए।
बहुत देर ढूंढने के बाद हमने देखा पापा एक जगह खड़े होके आंख मूंद के खाने का आनंद ले रहे हैं। वैसे जिन्हें पता नहीं बता दूं, हमारे पापा खाते पीते घर के नहीं बल्कि खाते पीते बाहर के लोग हैं।
Hello sir, I am Shraddha. क्या आपके टूथपेस्ट पे नमक है?
क्या पता मैडम, मैं तो ब्रश ही नहीं करता।
ये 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 रुको रे।
फिर हमारी नजर एक जगह पड़ी जहां फुटबॉल से ग्लास गिराने से इनाम मिलता है। तो फिर क्या था, हमारी बहन अपनी हाथ आजमाने चली गई।
मैडम तीन चांस मिलेंगे, तीन गिफ्ट मिल सकता है आपको, चलो मारिए।
भैया आप गिफ्ट रेडी रखो, मैं इन सब चीजों में बहुत एक्सपर्ट हूँ। भैया आप ना चीटिंग करते हो, फेविकॉल से चिपकाए हो ग्लासेस को।
फिर होती है हमारे पापा की एंट्री।
अरे अंकल वेट वेट।
इस शॉट के बाद पापा से फुटबॉल छीन लिया गया, क्योंकि ग्लासेस के बजाय पापा ने तो पूरा इनका स्टॉल ही गिरा दिया।
<laughs>
दूसरी तरफ हमारी मैडम का मुंह लटका हुआ था क्योंकि उनको इस बड़े से झूले में बैठने से मैंने मना कर दिया था। ओ मैडम अब गुस्सा थूक दो यार, अब जल्दी मुझे कुछ करना पड़ेगा वरना घर जाने के बाद मुझे झूले में झुला दिया जाएगा।
भागो यहाँ से।
फिर मैंने उनको मनाने के लिए आइसक्रीम का लालच दे दिया। मैडम आपको जो भी आइसक्रीम चाहिए ले लो मेरे तरफ से। अरे एक बार देखो तो सही, इधर कुत्ते की तरह भौंक रहे हैं हम।
बोला ना भागो यहाँ से।
देखा दोस्तों, हम लड़कों की जिंदगी ऐसी ही होती है, पूरी जिंदगी दूसरों की खुशी और दूसरों को मनाने में ही खत्म हो जाती है। मोदी जी ये वीडियो अगर आप देख रहे हो तो हम लाचार पतियों के लिए भी कोई कानून बनाओ। इधर हमारी बहन पापा के लिए बरमूडा पैंट खरीद रही थी।
भैया आपके पास हाथी की साइज का कोई पैंट होगा? <laughs> मम्मी आप कौन सा आइसक्रीम खाओगे?
कुछ भी चलेगा रे।
ये कितने का है भैया?
चालीस रुपीस मैडम।
क्या भैया बीस रुपीस में दो ना।
अरे पापा वो पैंट छोटा हो जाएगा आपको।
अरे अंकल आपके साइज का नहीं मिलेगा, मैन्युफैक्चर कराना पड़ेगा मुझे।
जाने दो, मैं गमछा पहन के रह लूंगा।
अरे बहन तू इतना सही निशान कैसे लगा देती है रे?
ऐसे। <laughs>
हे गाइस, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो हमको कैसे पता चलेगा यार, अगर आप लाइक comment शेयर नहीं करोगे तो।